हेई गाइस गस्मोडिक यह और आज हम करने वाल एक कैमरा कंपेरिजन गालेक्सी M20 और जैनफोन माक्स प्रो एंवन के बीच में आप मेंसे काफी सारे लोग को लग रहा होगा कि मैंने जैनफोन माक्स प्रो एंवन क्यू चूज के एंटू क्यू नहीं वैल यह इसके लिए क्योंकि गैलेक्सी M20 और M1 की प्राइजिंग काफी सिमिलर है सिर्फ हजार रुपए का फरक है दोनों फोन में तो मुझे लगा आप मेंसे काफी सार लोग को यह दोनों फोन में कन्फूजन होगा तो चलिए देखते हैं कि कौनसे फोन के पास बेटर कैमरा है क्योंकि Zenfone Max Pro M1 पर Google कैमरा का सपोर्ट भी है तो सबसे पहले हम स्टॉक कैमरा कंपेर करेंगे दोनों फोन पर और उसके बाद हम Google कैमरा पर शिफ्ट करेंगे Zenfone Max Pro M1 पर तो तो बिना टाम वेस्ट की ये वीडियो शुरुर करते हैं और अगर आपको ऐसे वीडियो पसंदाते हैं तो ये वीडियो को लाइक जरूर करना और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना भी मत बूलना नोटिफिकेशन बेल भी दबा देना ताकि आपको ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं डेलाइट में फोटोस की और यहां पर मुझे गैलेक्सी M20 का परफॉर्मंस ज्यादा अच्छा लगता है अगर मैं honestly कहूं तो दोनों ही फोन अच्छा है बट मुझे M20 का स्पेशली परफॉर्मंस अच्छा लगता है कलर्स और डायनामिक रेंज के रिस्पेक्ट में अगर आप स्काई को देखेंगे तो इसमें ज्यादा अक्यूरसी है गैलेक्सी M20 में और शैडोस भी ज्यादा अच्छे है Zenfone Max Pro M1 के कंपेरिजन में Zenfone Max Pro M1 में प्रॉब्लम क्या है कि यह थोड़ी सी वाम इमेज प्रोड्यूस करता है और अगर हम M20 को देखे तो यह थोड़ी सी कूल इमेज प्रोड्यूस करता है और इसके फोटोस में डीटेलिंग भी ज्यादा है अगर आप दोनों फोटोस को जूम करेंगे तो आपको पता चलेगा कि M20 के जो फोटोस है उसमें डीटेलिंग ज्यादा है उसमें ज्यादा डीटेल्स वह रीटेन करता है काफी बुरी तरह से ब्लो आउट कर देता और एक्सपोजर ठीक ठाक नहीं है उसी तरफ अगर हम गैलक्सी M20 की बात करें तो बैक्ग्राउंड में डायनामिक रेंज बहुत ही अच्छी और फोटोस में जो फेस है वो भी काफी अच्छी तरह से एक्सपोज हुआ है गैलक को इसे डेफिनेटली एक अपडेट के साथ इंप्रूव करना चाहिए सिरियूसली एच डेटेक्शन बहुत ही खराप है गैलक्सी M20 पर बट ओर अगर हम बात करें तो रियर फेसिंग कैमरा में मुझे गैलक्सी M20 डेफिनेटली अच्छा लगा इसमें एक 5 मेंका पिक्सल का सेंसर है तो अगर आपको चाहिए तो आप यूस कर सकते हो पर इसकी कॉलिटी जो में प्राइमरी सेंसर है उसके जितनी अच्छी नहीं और यह एक फिक्स्ट फोकस सेंसर है तो इसमें आटो फोकस नहीं है एनिवेज अब हमाँ चाहते हैं फ्रंट फेसिंग कैमरा पर त देता है और मेरे साब से डेफिनेटली गैलेक्सी एंट्वेंटी बेटर है हलांकि इसमें थोड़ी सी ग्रीनिश ब्लू टिंट आती है पर अगर आप फोटो साइट बाइसाइट देखेंगे तो मैक्स प्राइमन के कंपेरेजिन में एंट्वेंटी की सेल्फी ज्यादा ब अगर फ्यूचर में कोई एप आया इसके लिए तो मैं वीडियो बना दूंगा एणिवेस बात करते हैं गूगल कैमरा की तो यहां पर पर पर्फॉर्मन सोड़ा से इंप्रूव होता है जैन फोन मैक्स प्र अगर हम डेलाइट की बात करें तो यहां पर डायनामिक रेंज क काफी ज्यादा डीटेलिंग है M1 के कंपेरिजन में तो मुझे नहीं लगता कि एक फोन दूसरे फोन से बेटर है उसी तरफ अगर हम इंडोर शॉट्स की बात करें तो यहां पर हाइलाइट बहुत ही मस्त हैं Zenfone Max Pro M1 पर अब यह LED स्ट्रिप देख सकते हैं background में Zenfone Max Pro M1 इसे काफी अची तरह से capture किया M20 के comparison में बट फिर भी अगर आप फोटोस को जूम करके देखेंगे तो Galaxy M20 में noise कम है और details भी ज्यादा है Samsung ने processing में बहुत ही बढ़िया काम किया यह phone पर पर अगर हम low light की बात करें तो यहाँ पर Max Pro M1 को थोड़ा सा benefit होता है Google Camera के साथ मैंने यह HDR Plus मोड में शूट किया है Night Sight में शूट नहीं किया क्योंकि Zenfone Max Pro M1 पर जो last update आए थी उसके बाद से Night Sight नहीं चल रहा यह feature वापसे जल्दी activate हो जाएगा बट अभी के लिए Night Sight Zenfone Max Pro M1 पर नहीं चल रहा तो इसलिए मैंने Night Sight यूज नहीं किया बट फिर भी आप देख सकते हैं कि Zenfone Max Pro M1 का performance बेटर है extreme low lighting conditions में और हम finally बात करते पोट्रेट मोड की तो यहाँ पर मुझे अभी भी Galaxy M20 के फोटो ज्यादा बेटर लगता है यह somehow पूरे scene को recognize करके काफी अच्छी तरह से colors produce करता है तो मेरे इसाब से तो Galaxy M20 ही winner है तो अगर हम daylight में बात करें तो rear camera और front camera दोनों के portrait mode में Galaxy M20 बेटर है पर अगर आप indoor conditions की बात करें तो यहाँ पर मुझे Max Pro M1 ज्यादा अच्छा लगता है rear camera और front facing camera दोनों में इसके portrait mode के shots ज्यादा sharp है और photos ज्यादा बेटर लगता है तो मेरे साब से अगर हम outdoor scenarios की बात करें तो M20 बेटर है और indoor की बात करें तो Zenfone Max Pro M1 बेटर है lastly अब हम बात करतें video performance की तो इसमें without any doubt Zenfone Max Pro M1 winner है अब Zenfone Max Pro M1 पर 4K तक video शूट कर सकता है और उसके ओपर इसमें electronic image stabilization भी है full HD पर बहुत ही अच्छी तरीके से ये काम करता है तो मेरे साब से Zenfone Max Pro M1 ही विनर है क्योंकि Galaxy M20 पर आप 4K video तो शूट नहीं कर सकता है और उसके ओपर full HD video में भी आपके पास electronic image stabilization का support नहीं है तो ये ज्यादा features offer नहीं करता video recording में तो मेरे साब से Zenfone Max Pro M1 ही विनर है तो अब सवाल ये उठता है कि overall किसका camera ज्यादा बेटर है विल honestly मैं खुद confusion में हूँ कि कौंसा phone बेटर है काफी neck to neck comparison है पर अगरम सिफ stock camera की बात करे तो मेरे साब से Galaxy M20 विनर है और अगर हम majority of the scenarios की भी बात करें तो Galaxy M20 बेटर है Zenfone Max Pro M1 से especially daylight में तो बहुत ही अच्छा है performance Galaxy M20 तो आप मुझे comments में बताएं कि आपको कौंसा camera ज्यादा अच्छा लगा मेरे साब से अगर आप बहुत सारे photos daylight में कीचने वाले हो तो Galaxy M20 ले लो पर उसी तरफ अगर आप indoor या फिर low lighting conditions में ज्यादा photo कीचते हो और अगर आप video recording करने वाले हो अपने फोन से तो आप Zenfone Max Pro M1 ले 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 ला तो उसी के साथ अभी वीडियो को end करते हैं यह था camera comparison Galaxy M20 और Zenfone Max Pro M1 के बीच में मैं बहुत सारे वीडियो लाने वाले हो Galaxy M20 के बार में तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो ताकि आपको ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलते रहें बेल इकन दबाना मत भूलना एनिवेज वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और मैं जल्दी आपकी नोटिफिकेशन्स में वापस आऊंगा थैंक यू